दोस्तों रिबस करके एक एयर ड्रॉप है जो कि आज हमको क्लेम करना है। ये जो है एक स्टेकिंग एयर ड्रॉप है, atom, osmo, evmos, इन तीनों में से अगर आपने किसी भी कॉइन को स्टेक करके रखा है तो आप यहाँ पर एयर ड्रॉप के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। snapshot की जो डेट रखी है 14 जुलाई 2022। तीनों कॉइन की स्टेकिंग का जो snapshot है वो एक ही दिन पे लिया गया है। evmos के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि Eligibility Criteria मिनिमम 100 टोकन से स्टार्ट होती है। अगर आपने 100 से 199 के दरमियान टोकन्स को स्टेक करके रखा है तो 400 टोकन के लिए आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। बिल्कुल इसी तरीके से 200 से 500 के दरमियान अगर आपने evmos को स्टेक करके रखा है तो आप 500 टोकन्स के लिए एलिजिबल हैं। और अगर आपने 500 या फिर 500 से ज़्यादा evmos स्टेक करके रखे थे 14 जुलाई को या उससे पहले तो आप यहाँ पर 750 टोकन्स के लिए एलिजिबल हैं। osmo stakers के लिए भी इन्होंने सेम क्राइटेरिया रखी है जो कि evmos के लिए रखी है। snapshot की डेट भी सेम है 14 जुलाई 2022 और minimum eligibility for airdrop वो भी यहाँ पर सेम है। मिनिमम 100 टोकन आपने स्टेक किए हुए होने चाहिए तो यहाँ पर आपको 400 टोकन्स मिलने हैं। तो evmos और osmosis का जो है बिल्कुल सेम इन्होंने रखा है, लेकिन atom डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर थोड़ी सी अलग है। atom की जो मिनिमम क्राइटेरिया है वो इन्होंने अभी चेंज करके 80 तक ले आए हैं। मतलब कि अगर आपने मिनिमम 80 टोकन्स भी स्टेक करके रखे हैं तो आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ टोकन्स एयर ड्रॉप मिलेंगे, और अगर आपने ज़्यादा टोकन्स को स्टेक करके रखा है तो यहाँ पर आपको ज़्यादा टोकन्स मिलने हैं। तो इस पोस्ट की जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप खुद आकर यहाँ पर सारी चीज़ों को चेक कर सकें। लेकिन अभी हम चले जाते हैं इनकी वेबसाइट के ऊपर, हम देख लेते हैं कि इसको क्लेम कैसे करना है। तो इस वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको यहाँ पर आना है। इस टाइप का एक पॉपअप आपके सामने पहले से ही ओपन होगा। यहाँ पर आपको I understand के ऊपर चेक मार्क कर लेना है, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना वॉलेट जो है कनेक्ट करना है। मैंने जो है स्टेकिंग की थी keplr वॉलेट के थ्रू, तो यही वाला वॉलेट मुझे यहाँ पर कनेक्ट करना है। कनेक्ट के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। ऑप्शन यहाँ पर आ चुका है, तो मैं कहता हूँ keplr वॉलेट। कुछ अप्रूवल्स हैं जो कि ये मांग रहा है, तो यहाँ पर मैं इसको अप्रूव कर लेता हूँ। ये जो है इनकी दूसरी अप्रूवल है, इसको भी मैंने अप्रूव कर दिया। तो अब आपको यहाँ पर ये सब कुछ बता रहा है कि भाई आप जो है कितने एयर ड्रॉप्स के लिए एलिजिबल हैं। यहाँ पर आप देखें कि मैं जो है 500 टोकन्स के लिए एलिजिबल हूँ, जिसमें से 100 टोकन्स ऑलरेडी क्लेम हो चुके हैं। बाकी के यहाँ पर चार छोटे-छोटे टास्क हैं, जैसे कि यहाँ पर आपको स्टेकिंग करनी है, जो आपको टोकन्स यहाँ पर मिले हैं उनको थोड़ा बहुत स्टेक के ऊपर लगा दें, यहाँ पर प्रपोजल के ऊपर वोट करें। तो ये जो छोटे मोटे टास्क हैं ये आपको आने वाले दिनों में करने हैं। इसमें से दो टास्क ऐसे हैं जो कि आप अभी भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि स्टेक रिबस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आपके सामने स्टेकिंग का ऑप्शन आ गया है, तो यहाँ पर स्टेक टोकन्स को मैं क्लिक कर देता हूँ। वैलिडेटर चूज़ करने की बात कर रहा है तो यहाँ से कोई अच्छा सा वैलिडेटर मैं चूज़ कर लेता हूँ। बाकी जो नाम है वो मुझे यहाँ पर समझ नहीं आ रहे, तो ये जो फ्रेंड्स वाला है इसके ऊपर यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि इसको थोड़ा बहुत मैं पहचानता हूँ। लेकिन अभी मुझे एक और चीज़ समझ में आ रही है, क्योंकि मेरे पास 100 टोकन है तो 100 के 100 में स्टेकिंग के ऊपर लगा रहा था, जिसकी वजह से फीस नहीं बच रही थी।
तो आपको क्या करना है, यहाँ पर 99 कर देना है, एक टोकन अपने पास बचा के रखना है ताकि आप फीस पे कर सकें। अब जो है मैं स्टेक के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, दोबारा से यही ट्रांजैक्शन आएगी। इस ट्रांजैक्शन को यहाँ पर मैं अप्रूव कर लेता हूँ। ये जो स्टेकिंग वाला काम है वो यहाँ पर हो चुका है। तो दोबारा से मैं चला जाता हूँ एयर ड्रॉप में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो टास्क यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। तीसरा टास्क भी यहाँ पर कर लेते हैं, वोट ऑन प्रपोजल। तो इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। जो भी नई वोटिंग यहाँ पर होगी तो वो आपको यहीं पर दिखाई देगी। फिलहाल तो एक ही है, तो इसके ऊपर मैं क्लिक करके देखता हूँ। ये जो प्रपोजल है ऑलरेडी पास हो चुका है। अगर यहाँ पर वोटिंग चल रही होती तो मैं किसी येस पे या किसी नो के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर ट्रांजैक्शन करता और मेरी यहाँ पर वोटिंग हो जाती, तो मैं मज़ीद टोकन यहाँ पर जो है क्लेम कर सकता था। लेकिन अभी यहाँ पर ये फैसिलिटी नहीं है। थोड़े टाइम बाद आप दोबारा यहाँ पर आइएगा, वोट करिएगा, आपके जो टोकन्स हैं यहाँ पर अनलॉक हो जाएंगे। पांच टास्क इन्होंने रखे हैं, हर टास्क को कंप्लीट करने के ऊपर आपके 100 टोकन यहाँ पर अनलॉक होंगे। रेशियो वाइज बता रहा हूँ, जैसे कि मेरे 500 टोकन हैं तो यहाँ पर 5 टास्क हैं तो एक टास्क के ऊपर 100 टोकन है। मान लो अगर किसी के 750 टोकन्स हैं तो उसका जो एक टास्क है उसके ऊपर उसको 150 टोकन्स मिलेंगे। 5 टास्क कंप्लीट करने पे 750 टोकन उनको मिल जाएंगे। बाकी ये जो टोकन है अभी तक मार्केट में लिस्ट नहीं हुआ, तो आप अपने टोकन्स को स्टेकिंग के ऊपर लगा सकते हैं ताकि आपको स्टेकिंग रिवॉर्ड मिलता रहे। मेरे ट्विटर को आप फॉलो कर लें, जैसे यहाँ पर कोई अपडेट होगी तो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर कर लूँगा। और मेरा जो Youtube Channel है उसको भी सब्सक्राइब कर लें। ठीक है दोस्तों, तो ये थी मेरी आज की वीडियो। आपसे मैं फिर मिलूंगा एक और वीडियो में एक और ज़बरदस्त टॉपिक के साथ।